जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो ये फटाफट से बनने वाली मिठाई को ट्राई करिएगा। आप सब जानते हैं ये केरल की प्रसिद्ध मिठाई है पाल केक। इसे बनाना बहुत ही आसान है। घर में ही रखे कुछ सामान को यूज़ करके आप ये मिठाई को बना सकते हैं। बहुत ही सस्ते में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाली ये मिठाई है और बहुत जल्दी बन भी जाती है। तो जब भी मीठा खाने का मन हो फटाफट से बनने वाली ये रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, मैं काट के भी दिखा रही हूँ। अंदर से आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल गुलाब जामुन के तरह ही है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। मुंह में जाते ही घुल जाने वाला ये मिठाई है। आप देख सकते हैं कितना जूसी, कितना सॉफ्ट है ये। तो एक बार आप इस केरल की प्रसिद्ध मिठाई को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इस मिठाई को बनाना कैसे है देख लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इस मिठाई को पहले ही बार में आप परफेक्ट बना सकती हैं। मैं भी पहले ही बार बनाई थी और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुआ था। एकदम सॉफ्ट, जूसी और बहुत ही बढ़िया, मुंह में जाते ही घुल जाने वाला मिठाई है। और सबसे अच्छी बात है बहुत ही कम खर्चा में बहुत सारा मिठाई बन जाता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले आपको दो चम्मच दही ले लेना है। दही आप थोड़ा सा ताज़ा लीजिएगा, खट्टा वाला दही नहीं लीजिएगा। दही को पहले हम अच्छे से फेंट लेते हैं। बस एक से दो मिनट का टाइम लगेगा दही को फेंटने में और बहुत ही बढ़िया से क्रीम जैसा ये हो जाएगा। ये देखिए दही का जो थक्का है उसे हमें हटा देना है। इस तरीके से बिस्कर से या फिर चम्मच से आप इसे फेंटिएगा तो बहुत जल्दी से फिट जाएगा। तो दही हमारा फिट गया। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल लेते हैं और इसी के साथ दो चम्मच हम इसमें milk powder भी डालेंगे। मिठाई बना रहे हैं तो बिना milk powder या फिर बिना मावा का मज़ा नहीं आएगा खाने में, इसलिए दो चम्मच के जितना ही milk powder ज़रूर डालिएगा। एक चुटकी में इसमें बेकिंग सोडा डाली और एक चुटकी के जितना ही नमक डाली। मीठा में थोड़ा सा नमक डालने से ना मीठा वायलेंस हो जाता है। खाने में आपको बहुत मीठा मीठा या फिर उबेंगे नहीं कि बहुत ज़्यादा मीठा है, ऐसा नहीं लगेगा। बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल देने से टेस्ट बढ़ जाता है। तो बस सारे चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लिए हैं और अब हम इसमें मैदा डालेंगे। तो ये देखिए एक छोटी कटोरी मैं मैदा रखी हूँ। आप चाहे तो आधा मैदा आधा आटा का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर सिर्फ आटा का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर सिर्फ मैदा का भी मेरी तरह यूज़ कर सकते हैं। तो मैदा डालने के बाद दो चम्मच मैं इसमें घी डाली और ये सारे चीज़ों को फिर से एक बार हम अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से बढ़िया से मिला लेने से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इसमें आपको दूध कितना डालना है। तो अभी मैं चम्मच हटा देती हूँ और हाथ से पहले मैं गूँथ के देखती हूँ, क्योंकि आटा जो मतलब हम डो जो लगाएंगे ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाएंगे और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाएंगे। तो इस तरीके से दही में हम अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद अंदाज़ा लग जाता है।
तो ये देखिए बढ़िया से डो जैसा तो बन गया है, पर बहुत ज़्यादा हार्ड अभी मुझे लग रहा है। तो मैं इसमें थोड़ा सा दूध डालूँगी एक चम्मच के जितना, और फिर से इसको अच्छे से मसल मसल के चिकना कर लूँगी। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो नहीं लगाइएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाना है, सेमी सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। तो अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा आप इसमें दूध डाल के और बढ़िया से गूँथ लीजिएगा। ये डो जो है ना ऊपर से एकदम स्मूथ होना चाहिए, पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ डो है ऊपर से देखने में, पर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, थोड़ा सा हार्ड ही है। तो अभी मैं इसको ढक के तीन चार मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, तब तक मैं चाशनी बना लेती हूँ। तो चाशनी बनाने के लिए गैस पे मैं कढ़ाई डाली हूँ, इसमें मैं एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ। एक कटोरी चीनी है तो डेढ़ कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे। तो आप थोड़ा सा ज़्यादा ही चाशनी बनाइएगा। जैसे मैं एक कटोरी चीनी का चाशनी बना रही हूँ ना, आप पूरा दो कटोरी चीनी का चाशनी बनाइएगा। ये मैं क्यों बोल रही हूँ आगे मैं आपको बताऊँगी। जितना मैं मैदा ली थी ना, उसी कटोरी से मैं एक कटोरी चीनी का चाशनी बनाई थी। तो आप दो कटोरी चीनी का चाशनी बना सकते हैं एक कटोरी मैदा के लिए। ये देखिए चीनी घुल गया था तो इसमें मैं एक इलायची का दाना खोल के ऐसे ही डाल दी। फिर से मैं एक बार अच्छे से मिला ली। मेरे पास केसर के धागे हैं तो थोड़ा सा मैं इसमें डाल देती हूँ, अगर आपके पास हो तो डाल दीजिएगा। इसमें बढ़िया सा फ्लेवर भी आ जाता है और कलर भी चाशनी का बहुत ही बढ़िया आ जाता है। नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, सिर्फ इलायची या फिर थोड़ा सा इसमें कलर भी डाल सकते हैं, और नहीं तो इलायची का पाउडर से ही काम चल जाएगा। ये देखिए चीनी घुलने के बाद एक उबाल आ गया है चाशनी में, मतलब दो तीन मिनट के लिए और मैं उबाल ली। उसके बाद गैस बंद कर दी और चाशनी को ढक के मैं रख दी ताकि चाशनी भी गर्म रहे। अभी आप देखिए डो जो हम बना के रखे थे इसको भी तीन चार मिनट हो गया रेस्ट पे रखे हुए। तो अब हम इस डो को एक बार अच्छे से मसल के चिकना कर लेंगे और इसमें से एक बड़ा सा लोई बना लेंगे। इस तरीके से बड़ा सा लोई बना के ऊपर से स्मूथ कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसे बेल लीजिएगा। तो इसको बेलने के लिए ना तो आपको तेल लगाने की ज़रूरत पड़ेगी बेलन में और ना ही इस पर आपको सूखा मैदा छिड़कना है। ऐसे ही बेल लीजिएगा, बहुत ही आसानी से बेल जाता है। क्योंकि ये हार्ड है थोड़ा सा डो, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है तो चिपकेगा भी नहीं और बेलिएगा तो शेप भी नहीं बिगड़ेगा, बहुत ही अच्छे से बेल जाएगा बिना तेल लगाए या फिर बिना मैदा डाले। तो गोल बेल लेने के बाद इसका चारों तरफ से हम किनारा काट लेंगे, क्योंकि किनारा थोड़ा मोटा भी होता है और किनारा काट लेने से ना मिठाई का शेप अच्छा आएगा। तो इस तरीके से चारों तरफ से हम किनारा काट लेंगे और ये जो किनारा है ना उसको हम बचे हुए डो के साथ मिला लेंगे और फिर से बेल के हम मिठाई का शेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से चौखूट शेप में सीट बनके तैयार है और ये ज़्यादा ना मोटा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। तो इस तरीके से बेल लेने के बाद अब हम इसके छोटे-छोटे पीस कर लेते हैं। आप अपने पसंद से इससे भी छोटा कर सकते हैं या फिर इसे थोड़ा बड़ा रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से चौखूट शेप में मैं इसे काट ली और एक बैच का ये जो मिठाई है ना ये बनके तैयार हो गया है फ्राई करने के लिए। तो इसे मैं रख लेती हूँ अरेंज करके एक प्लेट में और जब तक हम इसको फ्राई करेंगे ना, तब तक हम दूसरा बैच का मिठाई इसी तरीके से बेल के और काट के तैयार कर लेंगे। तो बहुत ही आसान है बनाना और बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो चलिए अभी हम इसको फ्राई करने के लिए डाल देते हैं। तो ये देखिए तेल में गर्म होने के लिए पहले ही रख दी थी, पर तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल कम तेल गर्म करना है। और इसमें एक एक करके हम ये जो मिठाई के पीसेस है इसको डाल देंगे और इसको फ्राई होने देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम या फिर मीडियम ही रखिएगा। जैसे गुलाब जामुन को फ्राई करने के लिए आप तेल गरम रखते हैं ना, वैसे ही इसको भी फ्राई करने के लिए तेल बहुत ही हल्का गरम रखना है और गैस का फ्लेम भी लो टू मीडियम ही रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करिएगा तो अंदर तक अच्छे से सिकेगा और बहुत ही बढ़िया अंदर से खास्ता बनेगा। और जब आप इसे चाशनी में डालिएगा ना तो बहुत जल्दी से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेगा और बहुत ही सॉफ्ट एकदम रसीली मिठाई बन के तैयार होगा। तो देखिए तेल में डाल देने के बाद थोड़ा थोड़ा हम इसके ऊपर ये तेल छिड़क रहे हैं ताकि ऊपर से भी अच्छे से ये फ्राई हो। जब थोड़ी सी सिक जाए नीचे की साइड से इसे आप पलट दीजिए और फिर गैस का फ्लेम तो लो ही है, तब तक आप दूसरे बैच का मिठाई को इस तरीके से बेल के और काट के तैयार करके रख लीजिए। तो ये देखिए बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत जल्दी बन भी जाता है, बहुत तामझाम भी नहीं करना है। तो बहुत ही कम खर्चे में बढ़िया सी मिठाई की रेसिपी है, आप लोग ट्राई करके देख सकते हैं। तो ये देखिए दूसरे बैच का भी मिठाई को मैं सेप दे के रख ली और बीच बीच में मैं चला भी रही थी जो फ्राई करने के लिए डाली हुई हूँ, उस पर भी हमारा ध्यान है क्योंकि वो जल ना जाए या फिर एक तरफ से बहुत ज़्यादा डार्क कलर ना आ जाए, इसलिए बीच बीच में मैं इसे भी चला रही थी और दूसरे बैच का भी मैं तैयार करके रख ली। ये देखिए थोड़ा सा सुनहरा कलर इस पर आया है, पर इस तरीके का कलर नहीं चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा हमें इसका कलर चाहिए, मतलब और ज़्यादा डार्क ब्राउन चाहिए। तो ये देखिए अभी लाइट ही है, तो इस तरीके से हम उलटते पलटते हुए इसे फ्राई करेंगे ताकि हर तरफ से इसके ऊपर बढ़िया सा कलर आए। और अब आप देखिए गोल्डन कलर इस पे आ गया है, पर थोड़ी देर और हम इसे सेकेंगे क्योंकि और हमें इसका कलर और बढ़िया चाहिए। तो बस थोड़ी देर दो मिनट के लिए और सेकने के बाद अब आप देखिए कितना बढ़िया से एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो बस इसी तरीके का कलर चाहिए। तो अब हम इसे निकाल लेंगे क्योंकि बहुत ही बढ़िया इसके ऊपर कलर आ गया है। तो ज़्यादा देर अब हम रखेंगे तो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा। फटाफट से इसे निकाल लेते हैं और इसे हम निकालते ही चाशनी में डाल देंगे क्योंकि ये भी गर्म है और चाशनी भी थोड़ा गर्म है। तो बस गरम-गरम चाशनी में इसको हम डाल देंगे। अगर चाशनी ठंडा हो गया हो तो थोड़ा सा आप गर्म कर लीजिए, उसके बाद ही ये डालिएगा, तभी अच्छे से एब्जॉर्ब करता है और बहुत ही सॉफ्ट मिठाई ये बनके तैयार होगा। अभी आप देख सकते हैं चाशनी आपको ज़्यादा दिख रहा होगा, पर जब हम दूसरा बैच इसमें डालेंगे ना तो चाशनी बहुत कम हो गया था, तो इसलिए मैं पहले ही आपको बताई थी चाशनी आप थोड़ा सा ज़्यादा बनाइएगा। तो मैं इसमें पहला बैच का डाल के और ढक के रख दी। अभी मैं दूसरे बैच को डाल देती हूँ फ्राई होने के लिए।
दूसरे बैच को फ्राई करने से पहले आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और तेल का टेम्परेचर जो है वो थोड़ा सा कम होने दीजिए, क्योंकि पहला बैच का फ्राई होते होते तेल बहुत गर्म हो गया था। तो गैस बंद कर देंगे तो थोड़ा सा तेल ठंडा हो जाएगा, उसके बाद आप इसमें दूसरे बैच का डाल के फ्राई कर सकते हैं, तभी मिठाई अच्छा बनेगा और खास्ता भी बनेगा। तो ये देखिए दूसरे बैच का भी मैं फ्राई कर ली और इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। चाशनी अभी भी गर्म है, अगर चाशनी ठंडा हो जाए तो आप इसमें डाल लीजिए दूसरे बैच का। उसके बाद कढ़ाई को गैस पे डाल के थोड़ी देर के लिए इसे एक से दो मिनट के लिए उबाल लीजिए। तो ये देखिए दूसरे बैच का मैं इसमें डाल दी और जो पहला बैच डाली थी वो सॉफ्ट थोड़ा सा हो गया है तो उसको मैं ऊपर कर रही हूँ और दूसरे बैच का जो अभी डाली हूँ उसको मैं चाशनी के नीचे अंदर कर रही हूँ। इस तरीके से ऊपर नीचे करके इसको हम ढक के रख देते हैं और इसको कम से कम दो घंटे के लिए चाशनी में ही रहने दीजिएगा, उसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं बस दस मिनट बाद देखी तो इसका चाशनी सारा सूख गया था और बिल्कुल ही इसमें चाशनी दिख नहीं रहा था, तो इसलिए मैं फिर से चाशनी बनाई और इसके ऊपर चाशनी डाली और फिर से अभी मैं इसे ढक के रख रही हूँ। तो इसीलिए मैं बोली थी चाशनी थोड़ा ज़्यादा बनाइएगा, क्योंकि ये बहुत जल्दी चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेता है और कम चाशनी रहेगा तो अंदर तक ये चाशनी पिएगा नहीं और अंदर से ये हार्ड ही रह जाएगा। तो इसलिए चाशनी पूरा से रहना चाहिए इसके ऊपर। और फिर इसे ढक के हम दो घंटे के लिए छोड़ दिए और ये देखिए दोबारा जो चाशनी बना के डाले थे वो भी अच्छे से पी गया और फूल के अब आप देखिए कितना सॉफ्ट और कितना बढ़िया बढ़ गया है। तो ये जो मिठाई है ना, कच्चा रहेगा तो थोड़ा सा छोटा और पतला लगेगा, जब आप फ्राई करिएगा तो थोड़ा सा और बढ़ जाता है, मतलब इसका साइज, और चाशनी में डालने के बाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। ये देखिए मैं हाथ में लेके आपको दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट है और कितना चाशनी अंदर तक ये पिया हुआ है, अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब किया हुआ है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप देख ही सकते हैं इसका टेक्सचर देख के ही आपको पता चल रहा होगा कितना सॉफ्ट कितना जूसी है, बिल्कुल गुलाब जामुन के तरह, और खाने में भी वैसा ही टेस्ट आपको आएगा। तो इस मिठाई को बनाने के बाद मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहती हूँ कि चाशनी थोड़ा ज़्यादा बनाइएगा और ये जो मिठाई है ना, इसको फ्राई करने टाइम में आप बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करिएगा, एकदम पेशेंस के साथ इसे फ्राई करिएगा और चाशनी में डालने के बाद आप इसको दो घंटे के लिए या फिर तीन घंटे के लिए रहने दीजिएगा। उसके बाद आप इसे सर्व करिएगा। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही बढ़िया, एकदम मुंह में घुल जाने वाला मिठाई बनके तैयार होता है और आप इसे सस्ती वाली गुलाब जामुन भी बोल सकते हैं। इसका नाम पालके क्यों है मुझे नहीं पता, मुझे तो खाने में गुलाब जामुन जैसा ही लग रहा था और बनाने का प्रोसेस भी थोड़ा सा वैसा ही है, पर हाँ खर्चा इसमें बहुत कम है। गुलाब जामुन को मैदा से नहीं बना सकते, उसमें आप milk powder बहुत डालना पड़ेगा आपको, या फिर खोआ डालना पड़ेगा या पनीर डालना पड़ेगा, और इसमें मैदा ज़्यादा पड़ता है।